नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से career india education में। आज आपके संग चर्चा होगी भारत के पहाड़, पर्वत और उनके सर्वोच्च शिखर। भारत के अंदर जितने भी पहाड़ हैं, पर्वत हैं, उन सभी के सर्वोच्च शिखर, क्योंकि इनसे देखा गया है प्रश्न ज्योग्राफी वाले चैप्टर से अक्सर पूछे जाते हैं। आप लोग जैसे ही देखेंगे आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि हाँ, ये वही प्रश्न है जो या तो कहीं ना कहीं पूछे गए हैं या पूछे जाने की इनसे संभावना है, यदि आप लोगों ने पहले पेपर दे रखा होगा। पेपर यदि आप लोगों ने नहीं दे रखा है, कोई एग्जाम नहीं दे रखा है, तो कोई बात नहीं, इसको देख लें, क्योंकि इससे संबंधित जो प्रश्न हैं वो अक्सर पूछे ही जाते हैं। ज्योग्राफी का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है ये। चलिए अपन चालू करते हैं। और हाँ दोस्तों, जो लोग TELEGRAM से नहीं जुड़े हैं TELEGRAM से जरूर जुड़ जाएं, क्योंकि बिना पीडीएफ के क्लास का कोई मतलब नहीं है और पीडीएफ आपको TELEGRAM पर ही प्राप्त होगी। जैसे ही क्लास समाप्त होती है पीडीएफ TELEGRAM पर अपलोड कर दी जाती है। आप पीडीएफ को लेकर उसको कभी भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, है ना। चलिए चालू करते हैं। सबसे पहला ही प्रश्न है कि भारत का, भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर का नाम क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर है के टू गॉडविन ऑस्टिन। मैं यहां पर आप लोगों के लिए क्लियर कर दूं कि जो माउंट एवरेस्ट है वो भारत का सर्वोच्च शिखर नहीं, वो पूरे विश्व का सर्वोच्च शिखर है, जो कि भारत के अंदर नहीं है। इसलिए इस बात पे आप लोग विशेष गौर करिएगा। ये वाले जो प्रश्न है ये मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है। माउंट एवरेस्ट पर एक अलग से क्लास बनाई जाएगी, उस क्लास में माउंट एवरेस्ट से जुड़ी हुई लगभग सभी जितनी भी उसमें महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन सभी को रखा जाएगा। वो इसके बाद आने वाली क्लास है। तो यहाँ पर हम भारत के अंदर की बात करेंगे। तो भारत की सर्वोच्च जो पर्वत शिखर है उसका नाम क्या है दोस्तों? के टू गॉडविन ऑस्टिन। अब एक बात और मैं आप लोगों के लिए क्लियर कर दूं दोस्तों कि जो के टू गॉडविन ऑस्टिन है वो पीओके में है। <clears throat> PoK से मतलब है कहां पर है दोस्तों? पीओके में। एक मिनट मैं पेन को सिलेक्ट कर लेता हूं जी। अब देखिए भारत का जो सर्वोच्च शिखर है वो पीओके। पीओके का मतलब क्या होता है? पाक अधिकृत भारत, पाकिस्तान के द्वारा अधिकृत किया गया भारत का हिस्सा। इसलिए कहीं कहीं पर भारत की सर्वोच्च चोटी के टू गॉडविन ऑस्टिन को नहीं माना जाता है। वो एक और प्रश्न अभी आएगा जब आगे, तब आप लोग उसमें क्लियर हो जाएंगे। यहां पर मैंने हल्की सी झलक आपको दिखा दी है के टू गॉडविन ऑस्टिन के बारे में कि किस प्रकार से प्रश्न आता है। वैसे भारत का सर्वोच्च शिखर के टू गॉडविन ऑस्टिन ही है, जो कि पीओके में है, पर कहीं कहीं प्रश्न बदल जाता है। वो कैसे बदलेगा अपन आगे देखेंगे। अब देखिए यहां पर के टू गॉडविन ऑस्टिन के बारे में थोड़ा सुन लेते हैं। विश्व का दूसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर के टू गॉडविन ऑस्टिन है, क्योंकि पहला माउंट एवरेस्ट है। इसकी ऊंचाई है 8611। कितनी है दोस्तों? 8611। यह कश्मीर के काराकोरम पर्वतमाला में स्थित होने के कारण, कहां पर? काराकोरम पर्वतमाला में स्थित होने के कारण के टू नाम से जाना जाता है। इसे के टू का नाम अठारह सौ बावन में, कब? अठारह सौ बावन में टीजी मॉन्टगोमरी ने दिया। ये एक व्यक्ति हैं जिन्होंने इसका नाम दिया हुआ है। क्या नाम है इनका? टीजी मॉन्टगोमरी। तो केटू के बारे में आप लोग समझ गए, ठीक है। जब केटू आपको याद आए तो आपको पीओ को पीओके जरूर याद आना चाहिए, पाक अधिकृत भारत। अब चलिए आगे चलते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुडाई। प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत का मतलब आप समझ पा रहे हैं, भारत का जो दक्षिणतम, जो एक तरीके से देखा जाए दक्षिण वाला हिस्सा है, यानी कि हम प्रायद्वीप उस क्षेत्र को कहते हैं जो तीन ओर तो जल से घिरा हुआ हो और एक ओर थल से घिरा हुआ हो। चलिए यहाँ देखते हैं। प्रायद्वीपीय भूमि के वे भाग होते हैं जिनको तीन तरफ से जल से और एक ओर स्थल से घेरा जाता है या घेरा हुआ होता है। अनाईमुडाई भारत के केरल में स्थित है, केरल याद रखिएगा। अनाईमुडाई पश्चिमी घाट दक्षिणी भारत में सबसे ऊंची चोटी है, यानी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी आ जाए तो अनाईमुडी, कहीं कहीं ये अनाईमुदी भी आता है, ठीक। तब इसी के संग में प्रश्न ये भी बन जाता है कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी या दक्षिण भारत की आ जाए या प्रायद्वीपीय भारत की आ जाए तो आप अनाईमुडी लगाएंगे। इनकी हम लंबाई पे, ऊंचाई पर गौर करते हैं तो दो हजार छह सौ पंचानवे तो मीटर है। इसी में यदि हम तीन का गुणा कर देते हैं दोस्तों, यानी कि एक मीटर में लगभग तीन फीट होते हैं। शब्द मैंने लगभग लगा दिया है, याद रखिए तीन फीट से थोड़ा सा बड़ा होता है। तो अगर फीट की हम बात करेंगे तो आठ हजार आठ सौ बयालीस, आठ हजार आठ सौ बयालीस फीट है। दोनों ही क्वेश्चन बेहद महत्वपूर्ण है दोस्तों, स्टार लगा लीजिएगा और अच्छे से याद कर लीजिएगा। आगे चलते हैं। नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेट्टा। ये बार बार प्रश्न पूछा जाता है कि नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो कौन सी है? डोडा बेट्टा। नीलगिरी की पहाड़ियां हैं कहाँ? तमिलनाडु में है। एक ये क्लियर हुआ। दूसरी बात यह सुदूर दक्षिण की पर्वत श्रेणी है, पहाड़ियों एवं पश्चिमी एवं पूर्वी घाटों का संगम है। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो ये दक्षिण, दक्षिण की पर्वत श्रेणियां हैं और पहाड़ियां एक तरीके से पश्चिम और पूर्वी जो घाट हो उनका संगम है, उनका मिलन स्थल है, ठीक है। यदि आप लोग मैप लिए हो भारत का तो भारत के मैप में साथ साथ निशान भी लगाते जाएंगे तो और अच्छे से याद होता चला जाएगा, क्योंकि ज्योग्राफी बिना मैप के अच्छे से याद नहीं होती। एक एक लाइन को कब तक याद करेंगे जब तक मैप आपके सामने नहीं होगा। यदि मैप है तो बहुत जल्दी ये सब याद हो जाते हैं। आगे चलते हैं। माउंट तेनपो किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तो दोस्तों ये मणिपुर की है। कहाँ की है? मणिपुर की है, याद रखिएगा। माउंट तेनिपो, माउंट तेनिपो भारत के मणिपुर राज्य की सबसे ऊंची चोटी है। पहली बात, इसे माउंट आइसो भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माउंट आइसो। इसकी ऊंचाई दो हजार नौ सौ चौरानवे मीटर है, दो हजार नौ सौ चौरानवे मीटर। अब यदि आप इसको किलोमीटर में देखेंगे तो लगभग तीन किलोमीटर के आसपास है, जिसमें छह मीटर कम है। आप ऐसे अंदाजा लगा लिया करिए जैसे आप यहाँ पर हैं और आपसे आगे तीन किलोमीटर पर कौन सी जगह है, तो वहां तक की जगह को सीधा खड़ा कर दिया जाए, वही माउंट तेनपो की एक तरीके से ऊंचाई है। ऐसे ही जब हम आठ किलोमीटर को लगा लेते हैं तो वही एक तरीके से एवरेस्ट की है, के टू गॉडविन ऑस्टिन की ऊंचाई है है ना। आगे चलते हैं। पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कौन सी है? जिंदगड़ा। पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी यदि हम बात करें तो कौन सी है? जिंदगड़ा। इसकी ऊंचाई 1690 मीटर है। आंध्र प्रदेश की अराकू घाटी में स्थित है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश की अराकू घाटी में स्थित है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़। वेरी इंपॉर्टेंट है, ये मध्य प्रदेश के विद्यार्थियों के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। यदि परीक्षा होती है तो धूपगढ़ को बिना पूछे तो प्रश्न बनता ही नहीं, घूम घाम के प्रश्न धूपगढ़ पर ही जरूर आ जाता है। तो धूपगढ़ दरअसल देखा जाए तो पर्वत महादेव पहाड़ियों का पूरे मध्य प्रदेश का उच्चतम बिंदु है। कौन सा है? उच्चतम बिंदु है। यह पचमढ़ी में स्थित है और इसकी ऊंचाई बावन मीटर है, चार हजार एक तरीके से चार, चार हजार चार सौ उनतीस फुट है ना, इसकी ऊंचाई है। और ये कहां पर है? एक तरीके से देखा जाए दोस्तों, ये जो धूपगढ़ है ये पचमढ़ी में स्थित है। आगे चलते हैं। गारो खासी जयंतियां पहाड़ियां कहां पर स्थित हैं? तो ये कहां पर हैं दोस्तों? मेघालय में स्थित हैं। गारो खासी पहाड़ियां मेघालय में स्थित हैं। पहाड़ियों का नाम इन स्थान पर निवास करने वाली जो जनजातियां हैं उनके नाम पर पड़ा है। तो यहां से एक चीज और क्लियर हुई कि गारो, खासी और जयंतियां एक तरीके की जनजाति हैं जिनके नाम पर यहाँ की जो पहाड़ियां हैं उनका नाम पड़ा है। कहां पर? मेघालय। बार बार पूछा जाता है ये प्रश्न भी। कृष्णा नदी किस पर्वत से निकलती है? तो दोस्तों कृष्णा नदी जो निकलती है वो निकलती है महाबलेश्वर से। कहां से? महाबलेश्वर से। कंचनजंगा किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो कंचनजंगा सिक्किम में उपस्थित स्थित है। कंचनजंगा दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अब याद आ गया, पहला कौन सा हो जाता है? माउंट एवरेस्ट, दूसरा हो जाता है के टू गॉडविन ऑस्टिन, और तीसरे की यदि हम बात कर लें तो कंचनजंगा ती, दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। ठीक है, तो तीनों को आप लोग याद रखिएगा। तीसरे पे कंचनजंगा है। सिक्किम के उत्तर पश्चिम भाग में यह नेपाल की सीमा पर है। इसकी ऊंचाई 8586 मीटर है। कितनी है? 8586 मीटर। चलिए आगे चलते हैं। बेट लिंगचिप किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तो ये कहाँ की है? ये त्रिपुरा की है। बेट लिंगचिप ये कहाँ की है? त्रिपुरा की है। बेट लिंगचिप की ऊंचाई 3200 मीटर है। ठीक है, नंदा देवी किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? नंदा देवी की यदि हम चर्चा कर लें तो ये उत्तराखंड की है। देश में सर्वोच्च चोटी कंचनजंगा के बाद नंदा देवी पर्वत भारत की दूसरी सर्वोच्च चोटी है, जो इसकी ऊंचाई 7816 मीटर है। कितनी है? 7816 मीटर है। ठीक है, आगे चलते हैं।
कंचनजंगा के बाद है, याद रखिए चौथे नंबर की है ना, नंदा देवी। ट्रांस हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो काराकोरम ट्रांस हिमालय। कौन सा? काराकोरम ट्रांस हिमालय। ज्योग्राफी में आप लोग हिमालय को चार भागों में बांटते हैं, कहीं कहीं ये जो विभाजन है छह भागों में भी बताया जाता है, पर वो एक के ही दो हिस्से निकल आते हैं, है ना, उसी की चर्चा चल रही है। ट्रांस हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं हैं कौन कौन सी? काराकोरम है, लद्दाख है, जास्कर है और पीर पांजाल है, और पीर पांजाल है। चारों को याद रखिएगा। काराकोरम की ही सबसे ऊंची चोटी केटू गॉडविन ऑस्टिन है, या भारत की सबसे ऊंची चोटी है। चलिए आगे चलते हैं। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो गुरु शिखर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बार बार पूछा जाता है। अरावली पर्वत से तो प्रश्न पूछा ही जाता है। अब याद रखिएगा, हिमालय से भी पुराना यदि पर्वत है तो वो है अरावली पर्वत। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। अब आगे चलते हैं, देखते हैं। देखिए, अरावली उत्तर भारतीय पर्वतमाला है। राजस्थान राज्य के पूर्वोत्तर क्षेत्र में गुजरती हुई 560 किलोमीटर लंबी पर्वतमाला की कुछ चट्टानी पहाड़ियां दिल्ली के दक्षिण हिस्से तक फैली हुई हैं। यानी कि यदि राजस्थान से हम देखें तो जो दिल्ली वाला क्षेत्र है, इन दोनों के बीच में 560 किलोमीटर के आसपास लगभग में ये जो पूरी चट्टानें हैं या ये जो पूरा पहाड़ है फैला हुआ है। पहली बात, भारत की भौगोलिक संरचना में, भारत की भौगोलिक संरचना में अरावली प्राचीनतम पर्वत है। यह संसार की प्राचीन पर्वत श्रृंखला है जो राजस्थान को उत्तर से दक्षिण दो भागों में बांटती है। इसी का जो सर्वोच्च पर्वत शिखर जो कि सिरोही जिले में है, राजस्थान में एक जिला है सिरोही, वहां पर है, जिसी का नाम है गुरु शिखर, सत्रह सौ सात, सत्रह सौ सत्ताईस मीटर इसकी ऊंचाई है। याद रखिएगा, गुरु शिखर माउंट आबू में स्थित है। माउंट आबू सिरोही जिला, गुरु शिखर 1727 मीटर। याद रखिएगा, अरावली पर्वत हिमालय पर्वत से भी पुराना, सबसे प्राचीन पर्वतों में गिना जाता है। आगे चलें, पालघाट दर्रा किन पहाड़ियों के मध्य स्थित है? यह नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के मध्य में स्थित है। किन किन के मध्य स्थित है? नीलगिरी और अन्नामलाई। पालघाट जो दर्रा है दोस्तों, वो भारत के पश्चिमी घाट में पहाड़ी दर्रा है। दर्रा से मतलब आप लोग जानते होंगे, एक तरीके से स्थान होता है एक जगह से दूसरे स्थान तक, पहाड़ों वाला एक ऐसा स्थान जहां से होकर रास्ता गुजर जाता है। जैसे कि यहाँ पर पहाड़ी चट्टान है, यहाँ पहाड़ी चट्टान है और बीच में हल्का सा रास्ता है, तो उसी को पहाड़ी दर्रा कहते हैं। ठीक, अब देखते हैं पालघाट दर्रा भारत के पश्चिमी घाट में पहाड़ी दर्रा है जो तमिलनाडु में कोयम्बटूर को केरल में पालक्कड़ से जोड़ता है, यानी कि जोड़ने का काम करेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। माउंट डेडा बेट्टा किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु। जब आप लोग दोस्तों इतिहास का अध्ययन करते हैं शुरुआत में, और जब भारत में यूनानी एक तरीके से आक्रमण होते हैं, भारत के आक्रमण होते हैं, तब वो कहीं ना कहीं वहां से दर्रों को पार करते हुए भारत में प्रवेश करते हैं। भारत में प्रवेश करने का पहला माध्यम अगर देखा जाए तो समुद्र ना होकर स्थल ही मार्ग था। तो स्थल मार्ग में वो लोग बहुत सारे दर्रों को पार करते हैं, आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। तो यहाँ पर उन्हीं दर्रों की बात चल रही है। तो नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, डेडाबेट्टा। यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है और इसकी ऊंचाई छब्बीस मीटर है। कितनी है? छब्बीस मीटर है। कार्डमम की पहाड़ियां वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, बार बार पूछी जाती है। कार्डमम मतलब इलायची। कार्डमम की पहाड़ियां किन राज्यों की सीमाओं पर स्थित हैं? ये केरल में भी हैं और तमिलनाडु में भी हैं। इलायची की पहाड़ियां इनको कहते हैं। तो इलायची की पहाड़ियां भारत के पश्चिमी घाट की पर्वतमाला की पहाड़ियां हैं, पश्चिमी घाट की। कार्डमम का अर्थ hindi में इलायची होता है। क्या होता है? इलायची होता है। <clears throat> यदि हम यहां से भारत का, भारत का एक मैप बना लें, ये देखिए, तो उन्होंने कौन सा क्षेत्र बताया है? पश्चिमी। तो ये वाला जो क्षेत्र होगा, ये वाला, इसी को हम पश्चिमी क्षेत्र कहेंगे, चूंकि ये वाला पूर्वी क्षेत्र है। तो पश्चिमी घाट की ये पर्वतमालाएं हैं, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पर केरल है, है केरल, यहीं पर कोच्चि भी है, ठीक। आगे चलते हैं। भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य महाराष्ट्र में विस्तृत है? तो दोस्तों कहां पर है? अजंता। अजंता श्रेणी ताप्ती नदी के पश्चिम से पूरब की ओर फैली हुई है और इसमें स्थित गुफाएं गुप्तकालीन भित्ति चित्रकारी के लिए विश्व प्रसिद्ध हैं। याद रखिएगा, यदि अजंता से संबंधित प्रश्न आ जाए, पहाड़ से संबंधित, तो बिना सोचे समझे आपको महाराष्ट्र लगा देना है। अजंता को भी आपने इतिहास में काफी पढ़ रखा है, जो कि एक तरीके से गुप्तों के समय की हैं और यहाँ पर बुद्ध की, जैन की एवं अन्य धर्मों की बहुत सारी चित्रकारी करी गई है। अजंता मुख्यतः बुद्धों के नाम से भी जानी जाती है। चलिए आगे चलते हैं। चेरापूंजी किस पहाड़ी पर स्थित है? तो दोस्तों चेरापूंजी खासी पहाड़ी पर स्थित है। चेरापूंजी जिसका स्थानीय और आधिकारिक नाम हो गया है सोहरा। क्या हो गया है? सोहरा। भारत के मेघालय राज्य में स्थित है। क्लियर है, ये खासी पहाड़ी पर है। अभी अपन ने देखा था गारो खासी जयंती, तो ये वही खासी है और नाम मेघालय आ गया है तो आप लोगों को याद आ गया होगा। तो कनेक्ट भी करते चलिएगा, याद भी तो करना है, सिर्फ देखना नहीं है भाई। अगर याद नहीं करोगे तो कोई मतलब नहीं मेरा बनाने का, आपका देखने का। ठीक, आगे चलते हैं। छोटा नागपुर का पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? जैसे ही छोटा नागपुर का पठार आ जाए तो झारखंड के ऊपर वाला हिस्सा आपको याद आ जाना चाहिए, क्योंकि छोटा नागपुर शब्द तो नागपुर है, याद लोगों को महाराष्ट्र आ जाता है, पर यह महाराष्ट्र की बात ना होकर झारखंड और बिहार के आसपास की बात होती है। तो ये छोटा नागपुर के पठार की बात चल रही है कि सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो दोस्तों है पारसनाथ। पारसनाथ झारखंड के पारसनाथ पहाड़ी श्रृंखला में एक पर्वत शिखर है। यह भारतीय राज्य झारखंड के छोटा नागपुर पठार के पूर्वी छोर की ओर स्थित है। कभी ज्योग्राफी पर अपन चर्चा करेंगे तो इन सबको देखा जाएगा कि कौन सा पठार कहां पर है, मालवा का, नागपुर का, दक्कन का, इन सब पे चर्चा करेंगे। फिलहाल आप लोग यहां पर समझ लीजिए कि ये कहां पर है, झारखंड और बिहार के पास में।
आगे चलते हैं। अरावली श्रेणी किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों राजस्थान में स्थित है। कहां पर स्थित है? राजस्थान में। अभी अपन ने चर्चा की, एक तो सबसे पुरानी है पहली बात, दूसरी गुरु शिखर इसका सबसे उच्चतम पॉइंट है, कहां पर है? सिरोही जिले में स्थित है, ये तीसरी बात थी। चौथी कौन सी बात थी कि माउंट आबू के पास में स्थित है, सॉरी माफ करिए, इसको माउंट आबू कहते हैं। ठीक है, तो चार बातें आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। पांचवी, यह सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है, हिमालय से भी पुरानी। किससे? हिमालय से भी पुरानी। ठीक है। <clears throat> माउंट सिनी ओलचू किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तो ये सिक्किम की है। कहाँ की है? सिक्किम की माउंट सिनी ओलचू। माउंट सिनी ओलचू भारतीय राज्य सिक्किम के सबसे ऊंचे पहाड़ों में से एक है, जिसकी ऊंचाई 6888 मीटर है। कितनी है? 6888 मीटर है। ठीक है, आगे चलते हैं। माउंट सारामाती किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तो नागालैंड की। कहाँ की है? नागालैंड की। माउंट सारामाती भारत के नागालैंड राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत है। इसकी ऊंचाई 3841 मीटर है। कितनी है? 3841 मीटर है, याद रखिए। आगे चलते हैं। डोली गट्टा किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? डोली गट्टा ये तेलंगाना की है। ठीक है, कहाँ की है? तेलंगाना की है। डोली गट्टा दक्कन दक्कन के पठार में स्थित चोटी है और ऊंचाई इसकी कितनी है? 965 मीटर। तो डोली गट्टा कहाँ याद रखेंगे? तेलंगाना। कहां पर? दक्कन के पठार में। ठीक है, और अगर आ जाता है अनाई मुडाई तो क्या याद रखना है आप लोगों को? तमिलनाडु याद रखना है। तो इन सब चीजों को याद रखिएगा। आगे चलते हैं। हरियाणा की सबसे ऊंची पर्वत चोटी का नाम क्या है? करोह पीक। कौन सा है? करोह पीक। करोह पीक हरियाणा की मोरनी पहाड़ी, कौन सी? मोरनी पहाड़ी श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है। यह चोटी पंचकुला में स्थित है। कहां पर स्थित है? पंचकुला में। सोसोगोर किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तो ये गोवा की है। कहां की है दोस्तों? गोवा की। सोनसोगोर चोटी की ऊंचाई 1026 मीटर है। कितनी है? 1026 मीटर है। ठीक है, आगे चलते हैं। भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत है कौन सा है दोस्तों? हिमालय है। भारत की उत्तरी सीमा पर कौन सा पर्वत स्थित है? तो हिमालय पर्वत स्थित है। अनंतगिरी हिल्स किस राज्य में स्थित है? तेलंगाना में। कहां पर है? तेलंगाना। अनंतगिरी हिल्स किस राज्य में स्थित है? तो तेलंगाना में। बोरा गुफाएं भारत के पूर्वी तट की किस पहाड़ी पर स्थित हैं? क्या नाम है? बोरा गुफाएं। बोरा गुफाएं याद रखिए, इंपॉर्टेंट है ये ये अनंतगिरी की पहाड़ी पर। ठीक है, अब यहां से समझ लीजिए। बोरा गुफाएं देश की सबसे बड़ी गुफा में से एक है। यह लगभग 705 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। पहली बात, बोरा की गुफा आंध्र प्रदेश विशाखापट्टनम जिले की अराकू घाटी की अनंतगिरी पहाड़ियों में भारत के पूर्वी तट पर स्थित हैं। कहां पर? भारत के पूर्वी तट पर स्थित हैं। ठीक, नीलगिरी पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेट्टा किस राज्य में स्थित है? डोडा बेट्टा किस राज्य में स्थित है? अभी अपन ने चर्चा कर ली, फिर से आ गया तमिलनाडु। सातमाला पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? ये महाराष्ट्र में है। सातमाला पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में ही क्या थी? अजंता की, अजंता की पहाड़ी और गुफाएं, चूंकि वही पहाड़ी थी उन्हीं में गुफाएं बन गई, तो अजंता हो गया, सातमाला पर्वत हो गया। अब ये जो सातमाला पर्वत श्रेणी है ये महाराष्ट्र की सह्याद्री पहाड़ियों का हिस्सा है। किसकी? सह्याद्री पहाड़ियों का हिस्सा है। आगे चलते हैं। मिकिर पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो असम में। मिकिर पहाड़ी कहाँ है? असम में। मिकिर पहाड़ी असम में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के दक्षिण में स्थित पहाड़ियों का एक समूह बनाती हैं। अब यहां से आपको काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान का जो क्वेश्चन है वो भी क्लियर हो गया होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। पारसनाथ की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? तो झारखंड में स्थित हैं। कहां? झारखंड में। भारत के दक्षिण पठार का सर्वोत्तम बिंदु कौन सा है? तो अन्नामलाई। कौन सा है? अन्नामलाई। चलिए आगे चलते हैं। भारत के न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र कौन सा है? ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। अगर प्रश्न आता है डीपली तो ये प्रश्न अक्सर पूछ लिया जाता है, कई बार पूछा गया है। भारत के न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र तो केरल का कुट्टूनाड है। केरल का कुट्टूनाड, केरल का कुट्टूनाड देश में सबसे कम ऊंचाई में स्थित है और यह विश्व के उन दुर्लभ स्थानों में से एक है जहां समुद्र तल से, सुनिएगा, जो समुद्र तल होता है उससे भी लगभग चार से दस फीट नीचे खेती की जाती है, यानी कि समुद्र तल से भी ये काफी नीचे है। देखिए एक बात याद रखिएगा दोस्तों, जब भी हम किसी चीज की ऊंचाई को नापते हैं या गहराई को नापते हैं तो बीच में हम समुद्र तल को जरूर रखते हैं, समुद्र तल के हिसाब से, क्योंकि समुद्र तल एक ऐसा तल है जो हर कहीं बराबर पाया जाता है, तो हम उसको हमेशा एक स्थान पर रखते हैं बीच में कि यार भैया समुद्र तल से ये ऊंचा है या समुद्र तल से नीचा है। तो ये वाला जो स्थान है जहां पर इसकी चर्चा की जा रही है ये चार से दस फीट नीचे, समझ रहे हैं आप, जैसे समुद्र तल हो गया ये देखिए ये समुद्र तल है, अब इससे ये नीचे है तो इसके पास में तो है नहीं, पास में अगर होता तो यहाँ पानी भर जाता, तो बीच में कहीं पर ये है, है ना, तो केरल का कुट्टूनाड है वो, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। दक्षिण भारत के भगवान रंग रंगनाथा का मंदिर किस पहाड़ी पर स्थित है? तो ये दोस्तों तिरुमल पहाड़ी पर स्थित है, तिरुमल पहाड़ी पर। श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर एक हिंदू मंदिर है जो रंगनाथ को समर्पित है, जो तमिलनाडु भारत में स्थित है, याद रखिएगा। सैंडल पीक कहाँ स्थित है? इसको आप लोगों ने वैसे भी पढ़ रखा होगा काफी बार दोस्तों, इंपॉर्टेंट है।
ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। सैंडल भरवा, सैंडल पर्वत भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सबसे ऊंचा पहाड़ है। यह 731 मीटर की लंबाई के साथ बंगाल की खाड़ी में द्वीप समूह का उच्चतम बिंदु है। द्वीप समूह जो है उनका पूरे का उच्चतम बिंदु है, यानी अंडमान निकोबार द्वीप समूह चले जाएं और यदि हम सैंडल पीक पे चले जाएंगे तो पूरे के पूरे अंडमान निकोबार को देख लेंगे। चलिए आगे चलते हैं। सह्याद्री पर्वत श्रृंखला का दूसरा नाम क्या है? तो इन्हीं को हम पश्चिमी घाट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पश्चिमी घाट। थोड़ा सा यदि ऊपर चले जाएंगे तो सह्याद्री चूंकि महाराष्ट्र में है और महाराष्ट्र वाला जो पश्चिमी घाट है उसी को सह्याद्री कहा जाता है। लुसाई की पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? तो दोस्तों लुसाई की पहाड़ियां मिजोरम में स्थित हैं। कहाँ है? मिजोरम में। गारो, खासी और जयंतियां पहाड़ियां किसका भाग हैं? दक्कन के पठार का। किसके? दक्कन के पठार का। किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलता है? नीलगिरी की पहाड़ी पर। यदि हम पूर्वी घाट यानी इस तरीके से भारत के नीचे वाले हिस्से को देख लें यहां पर, तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट जहां पर मिलता है ये वाला हिस्सा, तो यही क्या है? नीलगिरी की पहाड़ियां। क्या है? नीलगिरी की पहाड़ियां। ठीक है। रायसीना की पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? तो दोस्तों ये दिल्ली में स्थित हैं। रायसीना की पहाड़ी दिल्ली में स्थित है। देश के राष्ट्रपति का निवास स्थान है, इसलिए इसे हिल्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिल्स, क्योंकि यह जमीन से 18 मीटर ऊपर पहाड़ी पर बसा हुआ है। जमीन से 18 मीटर ऊपर पहाड़ी पर बसा हुआ है। याद रखिएगा रायसीना, और रायसीना जैसे ही आ जाए तो हिल्स याद आ जाए, हिल्स याद आ जाए तो आपको राष्ट्रपति याद आ जाना चाहिए। क्लियर है? याद रखिए। आगे चलते हैं। सह्याद्री की पहाड़ियां कहां पर स्थित हैं? तो दो आ गया, एक तो पश्चिमी घाट भी उनको कह दिया गया, दूसरी बात महाराष्ट्र, तो यहां से तीनों चीजें क्लियर हो गई। अरावली तथा विंध्य श्रेणी के बीच कौन सा पठार आता है? तो भैया मालवा का पठार आता है। अन्नामलाई की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों केरल में स्थित है। कहां पर स्थित है? केरल में स्थित है। ठीक है। अन्नामलाई की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कौन सी है? अनाईमुडी। ठीक है, इसको चौथी बार घुमा के बताया गया है। अनाईमुडी भारतीय राज्य केरल के एर्नाकुलम जिले में जिले और इडुक्की जिले में स्थित एक पर्वत है। कौन सा? इडुक्की। इनको याद रखिएगा, आते हैं कभी कभार। यह अन्नामलाई पहाड़ी का ही एक हिस्सा है। यह पश्चिमी घाट और दक्षिणी भारत में सबसे ऊंची 8842 फीट ऊंची एक तरीके से देखा जाए तो चोटी है। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रायद्वीपीय पठार की सर्वोच्च चोटी अन्नामुडी निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर स्थित है? तो अन्नामलाई पहाड़ी पर। अन्नामलाई पहाड़ी पर अन्नामुडी सर्वोच्च चोटी है प्रायद्वीपीय पठार की या प्रायद्वीपीय दक्षिण भारत की या दक्षिण भारत की। मिसमी पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? तो दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। भारत के पूर्वोत्तर भाग में अरुणाचल प्रदेश राज्य के मध्य में स्थित पहाड़ी संख्या है, मतलब पहाड़ियों पहाड़ियां हैं वहां पर। या पहाड़ियां पूर्वोत्तर हिमालय और हिंद बर्मा पहाड़ियों का मिलन स्थल है। क्लियर है?
कौन सा? पूर्वोत्तर हिमालय, यानी हिमालय का पूर्व और उत्तर वाला भाग, और हिंद बर्मा की जो पहाड़ियां हैं, यानी जो म्यांमार की पहाड़ियां हैं, उनका मिलन स्थल है मिसमी की पहाड़ियां, अरुणाचल प्रदेश। आगे चलते हैं, मैकल पर्वतमाला किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ में स्थित है। कहां पर स्थित है? छत्तीसगढ़ में। गिरनार पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? गुजरात में स्थित हैं। महेंद्रगिरी शिखर किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा में है। महेंद्रगिरी शिखर किस राज्य में स्थित है? ओडिशा। उड़ीसा पहले नाम था, अब इसका नाम ओडिशा है। विंध्याचल, विंध्याचल पर्वत का सबसे उच्चतम बिंदु कौन सा है? तो अमरकंटक। दोस्तों मध्य प्रदेश वालों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है अमरकंटक। अमरकंटक से ही नर्मदा नदी निकलती है और नर्मदा नदी फिर वहां से बहती हुई बहती हुई बहती हुई गुजरात में खंबात की खाड़ी की ओर निकल जाती है। एक प्रश्न और बनता है नर्मदा नदी पर कि ऐसी कौन सी नदियां हैं जो कि पूरब से पश्चिम की ओर प्रवाह करती हैं। तो उसमें नर्मदा नदी और ताप्ती नदी जो कि एक दूसरे के समानांतर चलती हैं आता है, तो आप लोग इन दोनों बातों को भी याद रखिएगा। अमरकंटक सबसे उच्चतम बिंदु है कहाँ का? विंध्याचल पर्वत का। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? के टू गॉडविन ऑस्टिन। अब आपको एक चीज तो समझ में आ गई कि हिमालय को देखा जाए माउंट एवरेस्ट, तो उसी की एक चोटी है के टू गॉडविन ऑस्टिन जो भारत में है, यानी कि पाक अधिकृत भारत में। इसीलिए हम जब क्वेश्चन को देखते हैं, जो कि मैंने शुरुआत में बताया था कि कहां पर ये कंफ्यूजन में आता है, तो यदि ऑप्शन में के टू गॉडविन ऑस्टिन है भारत की सर्वोच्च चोटी, तो आप इसी को लगा देंगे। यदि के टू गॉडविन ऑस्टिन नहीं है तब वो आपको ऑप्शन में देगा कंचनजंगा और एक ऑप्शन में दे देगा इनमें से कोई नहीं। तो ये आपकी समझ को देखने के लिए वो समझते हैं कि बंदे को ज्ञान है कि नहीं, इसके पास में समझदारी है कि नहीं। क्योंकि जब उसने गॉडविन ऑस्टिन को ऑप्शन में नहीं दिया तो इसका मतलब ये है कि वो पीओके वाले हिस्से को एक तरीके से भारत का हिस्सा नहीं मान रहा है, तो उसने गॉडविन ऑस्टिन ऑप्शन में नहीं दिया। और उसने क्या दिया है? कंचनजंगा। तो चूंकि कंचनजंगा दूसरे नंबर पर सबसे ऊंची चोटी है और उसी में ऑप्शन उसने लिख दिया कि इनमें से कोई नहीं, तो आपको कंचनजंगा पर लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो अब आप लोगों को उम्मीद है ये पूरा जितना भी सिस्टम है गॉडविन ऑस्टिन, कंचनजंगा और माउंट एवरेस्ट, तीनों में जो भी कंफ्यूजन है वो क्लियर हो गया होगा। माउंट एवरेस्ट पर एक सेपरेट क्लास आएगी दोस्तों, क्योंकि वो अपने आप में ही इतना बड़ा चैप्टर है कि उसमें पहले कौन चढ़ा, फिर बाद में कौन चढ़ा, दो बार कौन चढ़ा, तीन बार कौन चढ़ा, और अभी भी उसमें लगातार लोग चढ़ते जा रहे हैं, तो उससे क्वेश्चन बहुत अलग अलग टाइप से बनते हैं, इसलिए उसकी एक अलग से क्लास आएगी, तो उसको आप लोग जरूर देखिएगा। इसके बाद ही उसकी क्लास आएगी ज्योग्राफी वाले चैप्टर में। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज की जो अपनी क्लास है इसको अपन समाप्त करते हैं। इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट किसी क्लास में। आज की क्लास आपको कैसी लगी, आपको ये कंटेंट कैसा लगता है, आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। इसकी पीडीएफ आपको TELEGRAM पर ही मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, TELEGRAM में ऐड हो जाइए। जैसे ही ऐड हो जाएंगे क्लास समाप्त होगी, तो जैसे ही क्लास भी यूट्यूब पर डलती है, यूट्यूब पर डलने के बाद उसमें पीडीएफ भी डल जाती है। आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड करें, जब मन पड़े तब उसको पढ़ें। नमस्कार, मिलते हैं अगली क्लास में।